जारखन के 67,000 पहराशिक्षकों को सितंबर महिने से बेतर नहीं मिला है ये 15 नवंबर का वीडियो है जब उनकी राची में पिटाई हुई थी लाठी चार्ज के जरीए तो गिरीडी के पैरा शिक्षक रवीर अंजन सिना ने शिक्षा प्रसार अधिकारी को एक चिठी लिखी है उनसे दो दिनों की छुटी मांगी है ताकि वे भीख मांग कर गुजारा कर सके अपने छेत्र में दृजेपी को हराएंगे 15 नवंबर को जारक खन बे सोर हुआ, राथी को रावाना हुए पलान ही विजोर सुगा, किक है रदी कला जन्दा दिकातिये हैं या भीबी दिखाएंगे रदाखन जन्दा दिकातिये हैं या भीबी दिखाएंगे रगुबर को डार हुआ पसीना तारे तार हुआ जुगे नहीं पारा सी चप पूलिस से गिरबदार हुआ ठीक है रवी रंजन सीना सतरा साल से एक स्कूल में पढ़ा रहे हैं पत्र में लिखा है कि अब कर्जदार भी कर्ज नहीं देते हैं बीमारी में दवा खरीदना मुश्किल हो गया है 66,000 कर्मचारियों को 6 महिने से वेतन ना मिले इस पर कोई चर्चा नहीं मीडिया ने खबर देखने वालों को ही खबर विहीन बना दिया है अरे जेल में बंद है पारा सिक्चक उनको भी चुडाएंगे आंगरेज साचक रगुबर को जारखन से भलाएंगे पारा सिक्चक के डान से पुलिस पर सासन सेट किया मीडिया वाले भाई को भी फोटो भी डिलेट किया 67,000 लोगों को वेतन नहीं मिलना कोई नियूज वैल्यू नहीं है अगर यह खबर छपती भी है तो ऐसी खबरों का कोई यूमन वैल्यू नहीं है खबरे छपती हैं और सरकारे अनसुना कर देती है ठीक है अर जैसा पीटा है पूलिस पर सासन वैसे भी पिटवाएंगे अपने अपने छेत्र में विजेपी को हराएंगे पढ़ा रहे हैं पंदरा बरस अभी भी पढ़ाना है सुप्रीम कोट के न्याय को सरकार से मनवाना है ठीक है अरे अपना हक यदिकार को सरकार से मनवाएंगे ठीक है अरे अपना हक यदिकार को सरकार से मनवाएंगे पारा सिक चक एक रहेंगे नी रह जाएंगे पारा सिक चक एक रहेंगे नी रह जाएंगे इन खबरों की जगा मीडिया में सर्वे हो रहा है कि किस नेता की लोग प्रियता कितनी प्रतिशत है एक सर्वे के नंबर के पीछे लाखों करोडों लोगों की तकलीफ का नंबर जीरो कर दिया जाता है इन सब को आखरी बार पिछले साल सितंबर में बेतन मिला था हम लोग के बक्ष में भी बक्ष भी सरकार है रघुबर के कुरसी हटावे के तैयार है ठीक है आपको याद है जब ये वीडियो दिखा रहा हूँ उसी वक्त का है 15 नवंबर का जब पैरा सिक्षकों पर लाकी चार्ज हुई थी जेल गए थे हमारे सयोगी हरवंस को विभाग के दिकारियों ने बताया कि वेतन देने के लिए पैसे नहीं है सरकार से 200 करोड की मांग की गई है पैसा नहीं आया है